तो आज मैं एक ऐसा डिवाइस आपके साथ शेयर करने वाला हूँ जो ख़ास तौर पे कंटेंट क्रिएटर्स के लिए बना है। हम सभी जानते हैं कि जब बड़ी स्क्रिप्ट को याद करना और उसे कैमरे के सामने परफेक्टली पिच करना होता है तो यह कितनी मुश्किल का काम हो सकता है। लेकिन आज इस वीडियो में हम आपकी इस मुश्किल को आसान बनाने वाले हैं। तो गाइज़, आज हम बात करेंगे Digitek की teleprompter की। ये डिवाइस आपके smartphone और कैमरा दोनों के साथ काम करता है और आपको स्क्रिप्ट याद करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो चलिए देखते हैं इस teleprompter के क्या-क्या फीचर्स हैं और इसे कैसे सेटअप कर सकते हैं। सबसे पहले जानते हैं आपको इसके साथ कौन-कौन सी एक्सेसरीज मिलती है। तो बॉक्स में आपको मिलेगा teleprompter यूनिट, दो स्क्रूज, एक हुड जो लाइट ब्लॉक करने के काम आता है, smartphone और camera holder, Bluetooth remote, microfibre कपड़ा और यूज़र मैनुअल। ये सभी एक्सेसरीज आपको मिलती है ताकि आप इसको आसानी से सेट कर सकें और अपने कैमरा सेटअप को अलग लेवल पर ले जा सकें। अब चलिए इसे असेंबल करते हैं। सबसे पहले हमें मोबाइल होल्डर को teleprompter यूनिट के ऊपर लगाना है। इसके बाद हुड को अटैच करना है जो लाइट को ब्लॉक करता है, जिससे स्क्रिप्ट पढ़ना आसान हो जाता है। अगर आप कैमरे के साथ इसका उपयोग करते हैं तो आपको रिंग अडेप्टर की ज़रूरत पड़ती है जो कि आपके किसी भी DSLR के साथ अटैच हो जाता है। और अगर smartphone से शूट करना है तो दिया गया मोबाइल होल्डर का उपयोग करना है आपको। अब बात करते हैं इसके इस्तेमाल करने की। ब्लूटूथ रिमोट की मदद से आप स्क्रिप्ट को कंट्रोल कर सकते हैं, स्क्रोलिंग, फॉन्ट साइज़ और बैकग्राउंड कलर तक को चेंज कर सकते हैं। ये सब बिना कैमरे से हटे आप बस अपने फ़ोन को कनेक्ट करना है और स्क्रिप्ट आसानी से आप रीड कर सकते हैं। तो अगर हम बात करें इस teleprompter के बेनिफिट की, तो गाइज़ ये डिवाइस उन लोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है जो बिना स्क्रिप्ट याद करे प्रोफेशनल वीडियो बनाना चाहते हैं। चाहे आप यूट्यूब वीडियो बना रहे हो, इंटरव्यू शूट कर रहे हो या कोई भी कंटेंट क्रिएट कर रहे हो, ये teleprompter आपके लिए बेस्ट टूल साबित होगा। तो अगर आप भी Digitek teleprompter ख़रीदना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो आप इसे काफ़ी सारे लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं। और stay tune for more tech update. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।